सो, आज जो है अपन को हिस्ट्री का वो फर्स्ट चैप्टर ऑब्जेक्टिव है। मुझे उम्मीद है आप लोग कर लोगे और यकीन मानो जो क्वेश्चन बैंक में ऑब्जेक्टिव दिए हुए हैं ना वो काफ़ी हैं, बहुत काफ़ी हैं, उसमें से आ जाएंगे दोनों ऑब्जेक्टिव, तय है, है ना। क्वेश्चन बैंक जो है उसके ऑब्जेक्टिव कर लेना। परीक्षा बहुत परीक्षा देने के तो कर ही रहे होगे, दोनों में से एक जो भी है आपके पास। उसके बाद जो है अकन अ, अगला चैप्टर देखें तो वो चार नंबर का है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीनों ऑब्जेक्टिव है, भारत की राजनीति के ऊपर है, इसलिए अपन को ये देखना बहुत ज़रूरी है। एक बार पहले चैप्टर का माइंड मैप बनाते हैं कि चैप्टर में है क्या क्या, ताकि अपन को बेसिक पता हो इस चैप्टर में किन किन टॉपिक को कवर किया हुआ है। एक बार केवल थ्रू आउट करते हैं चैप्टर के, क्योंकि Final Revision जैसा है। तो ऐसे ही ऐसे ही अपन उस टाइम भी देख रहे होंगे जब अपन एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ रहे होंगे ना ऑनलाइन क्लास में, तो ऐसा ही कुछ आप उस टाइम भी देख रहे होंगे। मैं एक बार आपको जो है वो चैप्टर थ्रू आउट करके दिखा देता हूँ ताकि जल्दी जल्दी देखेंगे, क्योंकि हिस्ट्री में थोड़ा सा जितना अपन टाइम लगाएंगे ना उतनी बातें उखड़ कर आएंगी और टाइम लग जाएगा। इतना टाइम अपने पास है नहीं कि अपन दे सकें। तो और वो जैसे अपन चैप्टर से बाहर हट के बात करूँ, पढ़ाई से हट करके हमने क्या सीखा टेंथ क्लास में, वो ज़्यादा बेहतरीन होता है कि भाई इस चैप्टर में हमने ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़े हैं, है ना। तो भारत में राष्ट्रवाद, तो अभी तक आपने जो फर्स्ट चैप्टर में देखा वो ये देखा कि दुनिया भर में लोकतंत्र कैसे स्थापित हुआ, क्या इतिहास रहा है, यूरोप में कैसे कैसे लोगों ने राजतंत्र को खत्म किया, कैसे कैसे छोटी छोटी घटनाएं हुई और अलग अलग देश फ्रांस, जर्मनी, कुस्तुनतुनिया के संधि के बाद जो है वो यूनान आज़ाद हुआ, इटली, इंग्लैंड, ये सब देश जो है वो कैसे कैसे आज़ाद हुए उसके बारे में देखा अपन ने, है ना। बड़े बड़े देश थे और कैसे कैसे राजनीति चली, लोगों ने अपना फायदा उठाया वगैरह वगैरह, बहुत सारी बात थी। आखिरी में लोकतंत्र स्थापित हो गया। अब बात करते हैं कि भारत के क्या हाल थे, भारत का इतिहास कैसा था। तो भारत में जो है स्वतंत्रता प्राप्ति की बात चल रही थी, जब वहाँ लोग बाग फ्रांस, जर्मनी वगैरह आज़ाद हो चुके थे, तब अपने यहाँ जो है अंग्रेज जो है वो कब्जा स्थापित कर चुके थे। वहाँ वो क्रांतियां चल रही थी आज़ादी की, लोकतंत्र स्थापित करने की। अपने यहाँ जो है वो अंग्रेज जो थे ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से कब्जा कर रहे थे उसी दौरान, है ना, कब्जा कर चुके थे एक्चुअली में, जब वहां पर ऐसी चीज फ्रांस वगैरह में हो रही थी, इंग्लैंड का कब्जा था हो गया था अपने यहाँ, है ना। अठारह सौ सत्तावन के बाद कुछ चेंजेस हुए, जो कि एक मेन चेंज ये था अठारह सौ सत्तावन में जब हमारी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ तो उसमें जो है सबसे बड़ा चेंज ये था कि अठारह सौ सत्तावन के पहले ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे देश पर शासन कर रही थी। ईस्ट इंडिया कंपनी जो है पूरा शासन वही देख रही थी, उसने अपनी सेना बना दी थी, अपने सब कुछ वही देख रही थी, लड़ाई वगैरह जीतना, कर वगैरह कलेक्ट करना वगैरह वगैरह, है ना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ब्रिटेन की जो रानी थी उसने अपने अंडर ले लिया भारत के शासन को। तो अब अठारह सौ सत्तावन के बाद भारत के पास शासन आ गया, तो मतलब महारानी के पास शासन आ गया था। वो अपना वायसराय नियुक्त करती थी।
भारत में, और वायसराय जो है वो देश का शासन देखता था। वायसराय एक तरह का राष्ट्रपति होता था। उसके बाद जो है हमारा देश जो है अठारह सत्तावन में आज़ाद नहीं हो पाया। बहुत सारे रीज़न रहे जिसके कारण से हम फेल हो गए। एक महत्वपूर्ण रीज़न था कि कम्युनिकेशन नहीं हो पाना, बातचीत नहीं हो पाना कि एक साथ क्रांति कर सके, इकट्ठा विद्रोह कर सके। और पूरा के पूरा जो विद्रोह था एक तरह से ये भी देख सकते हो आप, जो अठारह सत्तावन का विद्रोह था वो हथियारों के साथ लड़ा, लड़ा गया था। मंगल पांडे से लेकर रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे तक सभी ने युद्ध लड़ा, अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उसमें सफल नहीं हो पाए, है ना। तो फिर उसके बाद जो है घटनाएँ परिवर्तित होती गई और फिर उसके बाद अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई। कांग्रेस की स्थापना के बाद जो है नया मार्ग अपनाया गया गांधी जी के नेतृत्व में, गांधी जी के वापस आ जाने के बाद। उधर से कहानी शुरू होती है इस चैप्टर की। गांधी जी के दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी के जो प्रमुख आंदोलन थे उन पर ही बात होती है। आप में से कई बच्चे जो है इसका विरोध कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि यार गांधी गांधी क्यों पढ़ा रहे हो, गांधी के बारे में ही क्यों जो है इतिहास में लिखा गया। सुभाष चंद्र बोस ने भी तो इतना कुछ किया, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, इन लोगों ने भी तो इतना कुछ किया, फिर गांधी और नेहरू के बारे में क्यों? तो ये इतिहासकारों की देन है हमारे लिए। हम उनका व्यक्तित्व या उनका जो योगदान है वो कमतर नहीं आंक रहे हैं, लेकिन हमारे इतिहासकारों ने हमारे इतिहास में गांधी जी को ज़्यादा जगह दी, क्योंकि मालूम रीज़न है उसके पीछे। एक देश जो है उतना ही मजबूत होता है जितने उसके आदर्श मजबूत होते हैं। देश उतना ही स्ट्रांग होता है जितने उसके आदर्श स्ट्रांग होते हैं। आइडियल जो लोग होते हैं वो उतने उतने स्ट्रांग होते हैं, उतने ही देश भी स्ट्रांग होता है। देश के स्ट्रांग होने से मतलब क्या है? देश के स्ट्रांग होने से मतलब है उस देश में उपस्थित जितने लोग हैं वो आपस में किस तरह से रह रहे हैं, सही रह पा रहे हैं कि नहीं, एक साथ रह पा रहे हैं कि नहीं, कहीं उनमें लड़ाई झगड़ा तो नहीं हो रहा लगातार। तो उस देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए हमारे देश के सही आदर्श होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे। तो हम ऐसे आदर्शों को जो कि सर्व सार्वभौमिक हों, सबके लिए मान्य हो, हम उन देखो अगर झगड़े के लिए अगर हम बढ़ेंगे तो बहुत सारे ऐसे विषय हैं जिस पर झगड़ा हो सकता है, लड़ाई हो सकती है। जितने भी दोष देश में लोग बाग रह, रह, रह रहे हैं, वो मुद्दा चाहे जाति को लेकर हो, भाषा को लेकर हो, खाने पीने को लेकर हो, चाहे धर्म को लेकर हो, किसी भी मुद्दे पर लड़ाई की जा सकती है। लेकिन देश के इतिहासकारों ने उन मुद्दों को लिया कि किस पर हम एक हो सकते हैं, तो उन्हीं क्रांतिकारियों के विचारों को आगे भी बढ़ाने के लिए इतिहासकारों ने उन्हीं क्रांतिकारियों को ज्यादा तवज्जो दी, ज्यादा दी, वैल्यू ज्यादा दी, जो सबके लिए सही हो, कॉमन हो। तो भाई कम से कम जो एक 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 मत किसी विषय पे तो हो हम तो आ, इसी कारण से अब उस पर भी नहीं होते हैं, हालाँकि कई लोग सहमत गांधी जी पे नहीं हो पाते हैं सहमत, लेकिन इस बात से वास्ता हमको रखना तो पड़ेगा ही कि अठारह सौ सत्तावन में हम सफल हो जाते अगर युद्ध से होना होता तो, है ना, लेकिन नहीं हो पाए। बहुत सारे रीज़न थे उसमें, ज़ाहिर सी बात है कम्युनिकेशन एक फेलियर एक बहुत बड़ा रीज़न था, हथियारों का भी कमी बहुत बड़ा रीज़न था, बहुत सारी चीज़ें हुई। लेकिन गांधी जी ने जो आंदोलन किए वो ऐसे थे शांतिप्रिय और एक तरह से अंधेरे में तीर जैसे छोड़ने वाला था। भाई हम हथियार ट्राई कर चुके थे अठारह सौ सत्तावन में, लेकिन सफल नहीं हुए थे। तो एक बार सोचा शांति से भी ट्राई करने हो सकता हो, प्यार से मान जाए अंग्रेज़, और किस्मत चल गई, किस्मत साथ दे गई। प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज़ों की कमर पहले से टूटी हुई थी और द्वितीय विश्व युद्ध ने जो है उसमें और ज़्यादा कांड कर दिया। तो किस्मत चल गई उसमें, ये बोलना भी सही ही होगा, एक रीज़न किस्मत लक था जो गांधी जी के फेवर में चला गया और चीज़ें होती चली गई गांधी जी के साथ। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में थे, उनके आदर्श उच्च थे, गांधी जी की सोच बहुत उच्च थी, भले ही पिटते वगैरह थे बहुत ज़्यादा, जो है उनको जेल में ही बंद करना, प्रताड़ित बहुत होना पड़ा, लेकिन उसके बाद भी हम जो है वो गांधी को ज़्यादा पढ़ते हैं। उसी के बारे में, उसी उन्हीं के बारे में जो है, उन्हीं के व्यक्तित्व के बारे में चैप्टर में सबसे ज़्यादा लिखा गया है। बाकी नेताओं के बारे में इसलिए नहीं लिखा गया क्योंकि कहीं ना कहीं उनके जो, उनकी जो विचारधारा थी वो देश के लिए थोड़ी सी सार्वभौमिक नहीं थी, मतलब देश को एक रखने वाली नहीं थी हमारे इतिहासकारों की नज़र में। ये मैं पर्सनल व्यू नहीं रख रहा हूँ अपना, है ना, इतिहासकारों की नज़र में। मेरे व्यू में तो पुरानी बुक ज़्यादा अच्छी थी। पुरानी बुक में हमें भगत सिंह पे पढ़ाते थे, चंद्रशेखर आज़ाद पे भी टिप्पणी आती थी, सुभाष चंद्र बोस पे भी टिप्पणी आती थी, रानी लक्ष्मीबाई पे भी टिप्पणी आती थी। तो पुराना इतिहास की बुक मेरे को ज़्यादा पसंद आती है इस बुक की अपेक्षा। <clears throat> खैर मुद्दा वो नहीं है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो अगर सिक्स क्लास से एनसीईआरटी अपन ने पढ़ी होती Social Science की तो उसमें इन सब का जिक्र भी आ चुका होता, है ना। लेकिन अब एकदम से शायद आप लोगों ने जो रानी लक्ष्मीबाई वगैरह के बारे में छोटी क्लास में पढ़ा भी होगा, ऐसा नहीं है, है ना। तो यहाँ पर टेंथ क्लास में जो है वो हम गांधी जी के आंदोलन के बारे में पढ़ते हैं कि हमको कैसे स्वतंत्रता मिल गई। दो महत्वपूर्ण आंदोलन के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें से पहला है असहयोग आंदोलन, है ना, असहयोग आंदोलन, दूसरा है सविनय अवज्ञा आंदोलन, है ना। तीसरा भी एक और आंदोलन था, भारत छोड़ो आंदोलन, 1942 में शुरू किया गया था 8 अगस्त, है ना। उसके बारे में थोड़ा सा कम डिटेल है, इन दोनों के बारे में ज्यादा है। तो शुरुआत होती है पहला वाले पेज पर, ये डायग्राम बने हुए हैं बहुत सारे। 1919 में, 6 अप्रैल 1919 में आ, कैसे जुलूस निकल रहा है, वो भारी जनसंख्या में लोग दिखाई दे रहे हैं। 1919 में जो है रॉलेट एक्ट के खिलाफ जो है वो बहुत सारा विरोध चल रहा था। रॉलेट एक्ट क्या था उसके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होगा, अभी आएगा ज़िक्र। 1919 में जो है सबसे पहले आता है असंतोष के कारण क्या थे, परेशानी क्या हो गई थी, लोग बाग जो इतना ज़्यादा विद्रोह कर रहे थे। सबसे बड़ा कारण था जो हमारा प्रथम विश्व युद्ध था, है ना। प्रथम विश्व युद्ध में जो है गाँवों के सिपाहियों को जबरन भर्ती किया गया उन्नीस सौ तेरह से अठारह के बीच। जो हमारा पहला विश्व युद्ध था उसमें जो है अंग्रेज़ सेना में जबरन में लोगों को भर्ती किया गया और दूसरे देशों में युद्ध लड़ने के लिए भेजा गया, जिसके कारण से लोगों में रोष था, है ना। और और उसके बाद ही जो है वो महामारी भी फैल गई। महामारी, ये वही महामारी कोरोना के पहले सौ साल पहले जो महामारी फैली थी, जैसे कोरोना भी फैली ना वैसे ही उस टाइम 120 से 130 लाख लोग मारे गए। दुर्भाग्य की बात है कि इस बार उस टाइम आंकड़े जो जनसंख्या थी उस टाइम कम थी, मेरे ख्याल से 50 या 60 लाख रही होगी टोटल, बस केवल 50 से 60 लाख उन्नीस सौ अठारह उन्नीस में पूरे भारत की, जिसमें पाकिस्तान बांग्लादेश भी शामिल था। तब तब जनगणना 1921 में मुताबिक दुर्भिक्ष और महामारी के कारण से 120 से 30 लाख लोग मारे गए, मतलब एक करोड़ बीस लाख लोग, एक करोड़ तीस लाख लोग। और अभी के आपके आपकी आबादी जो है वो लगभग मेरे ख्याल से दुगनी है या तीन, तीन गुनी है उस टाइम की आबादी से। और अभी कोरोना के आंकड़े जो बताते हैं वो मुझे लगता है ऐसा हो सकता है मैं गलत हूँ, सरकार द्वारा कोरोना के आंकड़े छुपाए गए हैं मरने वालों के। मरने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा थी कोरोना में, है ना, लेकिन वो सामने नहीं आने दिए गए, बहुत सारे छुपाए गए। तो उस टाइम 120 से 130 लाख लोग मरे थे, है ना। लोगों को उम्मीद थी कि युद्ध खत्म होने के बाद उनकी मुसीबतें कम हो जाएँगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि युद्ध के बाद अर्थव्यवस्था डगमगाती है, बिगड़ती है। भूमंडलीकृत विश्व का बनने में अपन ने ये बात देखी भी है कि भाई वहाँ पर जो है जैसे ही विश्व युद्ध खत्म होता है तो उसके बाद आर्थिक रूप से अभी जैसे रशिया का हाल होने वाला है, रशिया का हाल बुरा होने वाला है, युद्ध जो है वो एक्स्ट्रा खर्चा डाल देता है, एक्स्ट्रा बर्डन डाल देता है देश पर। और दो विश्व युद्ध लड़कर इंग्लैंड और अमेरिका जो है वो देख चुके हैं इस चीज़ को कि लड़ाई से कोई मतलब नहीं है, अर्थव्यवस्था चरमराती है। तो महामंदी केवल उसके कारण से ही आई थी, है ना। महामंदी मतलब कि लोगों के पास रोजगार नहीं है, खाने को पैसा नहीं है, रोजगार के लिए भटक रहे लोग, तब की लोगों के पास पैसा नहीं है खर्च करने के लिए। उसके बाद सत्याग्रह का विचार, महात्मा गांधी जनवरी 1915 में लौटे थे भारत। दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने एक जन आंदोलन के रास्ते पर चलते हुए वहां की नस्ल भेदी सरकार का सफलतापूर्वक लोहा लिया था। तो वहाँ रेसिज्म के खिलाफ महात्मा गांधी जो है वो लड़कर आए थे। थोड़ा सा बैकग्राउंड महात्मा गांधी के बारे में दे दूं। महात्मा गांधी ने जो है वो इंग्लैंड से अपनी बैरिस्टर की पढ़ाई, लॉयर की पढ़ाई जो है वो पूरी करी और उधर से आने के बाद जब भारत वापस लौट आए वो तो बोले भाई एक्चुअली में आप वकील बन जाते, लॉयर बन जाते हो पढ़ाई करके, जब आप L L L L B कर लेते हो, है ना, एल एल बी डिग्री होती है लॉयर बनने के लिए, बैरिस्टर बनने के लिए। तो वकील तो बन जाते हो, लेकिन आपको एडवोकेट बनने के लिए, मतलब आप कोर्ट में केस लड़ सको, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ती है किसी सीनियर वकील वकील के साथ।
ताकि आप, उसका एग्ज़ाम भी होता है, एडवोकेट का एग्ज़ाम भी देना पड़ता है, पास हो जाते हो तब आप किसी का केस लड़ सकते हो। केवल एलएलबी कर लेने से, वकालत पढ़ लेने से आप ऐसा नहीं होगा कोर्ट में खड़े हो जाओगे। वकालत पढ़ लेने के बाद आपको जो है वो एडवोकेट की एग्ज़ाम भी देना पड़ता है और प्रैक्टिस भी करना पड़ती है सीनियर वकील के साथ, तब आप जाके कोर्ट में जो है वो केस लड़ सकते हो किसी का। गांधी जी ने वहाँ पर लॉयर की डिग्री तो ले ली थी, एलएलबी कर लिया था इंग्लैंड से, लेकिन अब प्रैक्टिस करने के लिए जब वो भारत में वापस आए तो भारत में किया उन्होंने प्रैक्टिस, लेकिन उनको उनके जो एक मतलब पिताजी के फ्रेंड थे तो उन्होंने जो है दक्षिण अफ्रीका में प्रैक्टिस करना शुरू किया। तो बोले चलो वहाँ पर आप प्रैक्टिस करना। तो प्रैक्टिस करने के लिए दक्षिण अफ्रीका गए, वहाँ पर उनके साथ एक इंसिडेंट हुआ जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। इनको ट्रेन से जो है टिकट होने के बाद भी टिकट टीसी ने जो है वो खदेड़ कर बाहर निकाल दिया क्योंकि ये ब्लैक थे। तो वहाँ रेसिज्म बहुत ज़्यादा था उस टाइम, रेसिज्म मतलब नस्ल भेद। तो उसके बाद जब रेलवे पे इनको निकाल कर फेंक दिया गया तो इन्होंने, उनके पास कुछ बुक्स थी, धार्मिक बुक्स थी, इन्होंने वो पढ़ी और उसके बाद जो चेंज आया वो फिर देखने लायक था। इन्होंने जो है वो विद्रोह खड़ा कर दिया, वहाँ पर जन आंदोलन खड़ा कर दिया। तो इनके साथ लोग बाग शामिल भी हो गए और वहाँ पर सरकार को झुकना भी पड़ा उस आंदोलन के आगे, उनकी बातें मानना भी पड़ी। उसके डीप में मैं ज़्यादा जाऊँगा नहीं क्योंकि इस चैप्टर से लेना देना नहीं। तो वहाँ पर जो है वहाँ से फिर गांधी जी का उदय होता है और फिर गांधी जी जो है वहाँ से जब सक्सेसफुल हो जाते हैं आंदोलन, फिर भारत आते हैं। तो भारत में जो है, भारत आने के बाद गांधी जी ने कई स्थानों पर सत्याग्रह आंदोलन चलाया। तो उन्होंने यहाँ भी देखा वो चीज़ करके। 1917 में उन्होंने बिहार के चंपारण इलाके का दौर किया और दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों के संघर्ष के लिए प्रेरित किया। 1917 में उन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले में, तो चंपारण आंदोलन पहला ही था, उसके बाद खेड़ा आंदोलन जो है वो वो था। तो धीरे धीरे आंदोलन की शुरुआत होने लगी, गांधी जी जो है वो आंदोलन करने लगे। अच्छा, सत्याग्रह पर विचार क्या थे, इस पर बोला जाता है ना, इस पर क्वेश्चन आता है, बुक में भी एक क्वेश्चन है, तो ज़रूरी है सत्याग्रह पर विचार। मैं केवल एक पैराग्राफ पढ़ूँगा। कहा जाता है कि निष्क्रिय प्रतिरोध दुर्बलों का अधिकार है। ऐसा लोग समझते हैं कि जो बिना लड़ाई वगैरह करे, जो प्रतिरोध करते हैं, किसी का विरोध करते हैं बिना लड़े, केवल बातचीत से, तो बोलते हैं वो दुर्बल है। लेकिन इस लेख में जिस शक्ति की बात की गई है उसे केवल ताकतवर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये निष्क्रिय प्रतिरोध की शक्ति नहीं है, इसके लिए तो सघन सक्रियता चाहिए। दक्षिण अफ्रीका का आंदोलन निष्क्रिय नहीं बल्कि सक्रिय आंदोलन था। तो वो बोलते हैं ऐसा नहीं है, निष्क्रिय आंदोलन नहीं होता है, ये कमजोरों की लड़ाई नहीं है, इसके लिए बहुत शक्ति की आवश्यकता है और ये निष्क्रिय आंदोलन नहीं था, सक्रिय आंदोलन था। सत्याग्रह शारीरिक बल नहीं है, सत्याग्रही अपने शत्रु को कष्ट नहीं पहुंचाता, वह अपने शत्रु का विनाश नहीं चाहता। सत्याग्रह के प्रयोग में दुर्भावना के लिए कोई स्थान नहीं है। कितनी मतलब आइडियल बात लिखी हुई है, प्रैक्टिकल नहीं है लेकिन आइडियल बात लिखी हुई है।
सत्याग्रह में जो सत्याग्रह कर रहा होता है वो आपका बुरा नहीं चाहता, इंसानियत की राह पे, क्योंकि आपके तौर तरीके गलत हो सकते हैं लेकिन आपके लिए उसके लिए सम्मान है। तो सत्याग्रह का रास्ता जो है वो आपका बुरा नहीं चाहता, आपको मरता हुआ नहीं देखना चाहता। जबकि लड़ाई में जो है वो कैसे भी मार काट कर कर भाई हमको जीतना है बस। अगर लड़ाई की बात करें, जो हिंसा की बात की जाती है, तो गांधी जी ये सोचते थे अंग्रेज बुरे हो सकते हैं, उनकी शासन व्यवस्था बुरी हो सकती है, लेकिन है तो वो भी इंसान ही है ना, है तो वो इंसान ही, और गलती उनसे भी हो सकती है। उनको उनकी गलती समझाओ ताकि उनको समझ में आए वो चीज़, है ना। उनको ये चीज़ समझाओ कि आप दुनिया के आगे कितने छोटे हो, आप पृथ्वी पर एक सूक्ष्म जीव मात्र हो, ब्रह्मांड के आगे छोटे हो। तो उनको वो समझाओ कि आप गलत कर रहे हो, आप इसलिए नहीं पैदा हुए हो, है ना। तो गांधी जी का रास्ता ये था। अब वो आप लोग बाग इससे डिफर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है अगर आप आप ऐसा नहीं मानते, गांधी जी के विचार हैं। उसके बाद आता है रॉलेट एक्ट, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप सोचोगे कि चार नंबर में तो इसमें बड़ा ही क्वेश्चन आएगा, क्या बोलते हो सकता हो कि जो हमारा वो है क्या बोलते असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे वो लिखो, असहयोग में भाग लेने वाले अलग अलग जो भी वो थे, अलग देश के किन किन हिस्सों में कौन कौन ने भाग लिया वो लिखो, ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन आएँगे तो आप गलत हो, है ना। आ, इसके पहले भी ऐसा हो चुका है, अब भी हो सकता है। चार नंबर में हो सकता है छोटे छोटे दो क्वेश्चन दे दे, आपको लिखा हुआ मिले, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, पहला रॉलेट एक्ट, दूसरा जलियांवाला हत्याकांड बाग, या हो सकता मिल जाए साइमन कमीशन, दूसरा सत्याग्रह पर गांधी जी के विचार लिखिए। ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए हैं, इस बार भी आ सकते हैं। तो ज़्यादा कोई टफ है नहीं रॉलेट एक्ट, अगर आप थोड़ी बहुत टेक्निकल डिटेल निकालोगे तो पता चल जाएगा। रॉलेट एक्ट क्या था? एक्ट मतलब होता है कानून। अंग्रेजों ने एक ऐसा कानून बनाया जिसके तहत जो है वो लोग, अंग्रेज लोग इंडियंस को बिना कोई जज के सामने प्रस्तुत करे जेल में डाल सकते थे। नॉर्मली ऐसा होता है कोई गिरफ्तारी की जाती है तो उसको जज के सामने प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन रॉलेट एक्ट अंग्रेजों को ये पावर देता था, शक्ति देता था कि वो लोग जो है भारतीयों को बिना कोई जज के सामने प्रस्तुत किए वो लोग जो है उनको जेल में डाल सकते थे। तो भारतीयों ने इसका जो है विरोध किया और गांधी जी ने जो है वो खास तौर पर लोगों से आग्रह किया कि इसको विरोध किया जाए, क्योंकि वो लॉयर थे, उनको पता था कि ये कानून बुरा है, गलत है, इसका विरोध होना चाहिए। तो उन्होंने जो है रॉलेट एक्ट का विरोध किया गया, है ना। उसके बाद जो है वो जलियांवाला हत्याकांड बाग आता है। तो टॉपिक बहुत अच्छा है। रॉलेट एक्ट का ही विरोध कर रहे थे। तेरह अप्रैल का दिन था 1919, अमृतसर जगह का नाम था और पार्क था जलियांवाला बाग।
तो जलियांवाला बाग उनका वही था, प्लेस का नाम था। ओ डायर आता है और अपने सैनिकों के साथ चारों तरफ़ से घेर लेता है पार्क को और वहाँ जो भीड़ आंदोलन कर रही थी, उन पर बेइंतहा बिना कोई झिझक के गोलीबारी शुरू कर देता है। तो हज़ारों लोग मर जाते हैं। उधर हज़ारों लोग ही थे तो कितने लोग मरे एग्जैक्टली बताना पॉसिबल नहीं है क्योंकि अंग्रेज़ों ने उस टाइम की बॉडीज को जो है वो काउंट ठीक से नहीं किया होगा, कम आंकड़े दिखाए होंगे, वजह वजह जो है बहुत सारी रही होंगी। तो रियल आंकड़े सामने नहीं आए, लेकिन बहुत सारे लोग, सैकड़ों लोग, हज़ारों में से सैकड़ों लोग तो बोला जा सकता है, आठ सौ, सात सौ, आठ सौ तो कम से कम होंगे। वो लोग जो है वहाँ पर मारे गए। आप सैकड़ों लोग लिख सकते हो, सैकड़ों लोग जो है वो मारे गए। यहाँ पर कितने, किसमें लिखा हुआ है? इसमें लिखा नहीं होगा शायद कितने लोग मारे गए थे। सैकड़ों लोग मारे गए, है ना? तो इन्होंने भी हज़ारों लिखने से बचे, सैकड़ों लोग जो है वो मारे गए। बाद में उसने बताया कौन ने? ओडायर ने। वह सत्याग्रहियों के जहन में दहशत और विस्मय का भाव पैदा करना चाहता था। वो चाहता था कि इन लोग डरे हमसे। कितनी बुरी सोच है, कितनी गंदी सोच है कि कोई आपसे डरे। ये सच, ये चाहता था जनरल ओडायर। अभी भी बहुत सारे लोग चाहते हैं कि आप डर का माहौल बनाओ, आप डर बनाओ, डर पैदा होना चाहिए। बहुत गलत सोच है, इंसानियत के नाते तो बहुत गलत है। जैसे जैसे जलियांवाला की खबर फैली, उत्तर भारत के बहुत सारे लोग सड़कों पर उतरे। ठीक है, मैं उस पर नहीं जाऊँगा अब। तो जलियांवाला बाग इंपॉर्टेंट चीज़ है। काय का विरोध कर रहे थे वो? रॉलेट एक्ट का। रॉलेट एक्ट क्या था आपको बताया? ऐसा कानून था जो कि अंग्रेज किसी भी क्रांतिकारी को पकड़कर जेल में डाल सकते, उनको जज के सामने प्रस्तुत करने की भी आवश्यकता नहीं थी। असहयोग की क्यों? तो हिंद स्वराज यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव बनता है जो कि उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नौ में लिखी थी महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज, तो ऑब्जेक्टिव बनता है इसमें। <clears throat> भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों के सहयोग से स्थापित हुआ था और यह शासन इसी सहयोग के कारण चल पा रहा था। लोग बाग सहयोग कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे, अंग्रेजों की चाटुकारिता कर रहे थे, सेना में तक शामिल थे, पुलिस वाले हमारे इंडियंस लोग थे। तो गांधी जी ने बोला कि भाई सबसे पहले तो सहयोग देना बंद करो, अंग्रेजों को तुम सहयोग दे रहे हो, हम उनसे लड़ रहे हो और तुम उनकी सेवा करने में लगे हुए, हम उनको जो है वो मजबूर कर रहे हैं कि हम परेशान हो रहे हैं और तुम उनकी चाटुकारिता करके जो है, हम्म, जैसे क्लास में नहीं होता कि यदि मान लीजिए आपको कोई टीचर पसंद नहीं आ रहा है या टीचर की कोई बात पसंद नहीं आ रही है और क्लास में कोई एक बच्चा जो है वो हम्म, बहुत ज़्यादा टीचर उसको टीचर को जो है वो बढ़ावा दे देता है, तो फिर टीचर को सपोर्ट मिल जाता है। गांधी जी ने लोगों से बोला, अपन को गुस्सा आती है कि यार तूने जबरन बोल दिया ऐसा, टीचर का सपोर्ट कर दिया तूने। तो गांधी जी ने सेम अपने यहाँ भी ऐसा ही किया कि लोग बाग जो थे उनसे अपील करी कि भाई असहयोग करो, अंग्रेजों का साथ मत दो, उनको परेशान होने दो, तुम परेशानी महसूस ही नहीं होने दे रहे हो उनको, उनकी सेवा में लगे हुए हो तुम, तो अपने आगे वाली भविष्य वाली पीढ़ी, तो उन्होंने असहयोग आंदोलन शुरू किया। अब असहयोग आंदोलन में एक बात आती है कि खिलाफत खिलाफत आंदोलन क्या था, है ना। तो खिलाफत आंदोलन क्या था?
खिलाफत आंदोलन जो था दौलत अली और शौकत अली जो दो भाई थे, उन्होंने जो है, इसमें आता है ज़िक्र। सॉरी ओ भाई, इसी साइड तो था खिलाफत आंदोलन। चलो जाने तो पता नहीं कहाँ गया। खिलाफत आंदोलन क्या था? खिलाफत आंदोलन जो था वो दौलत अली और शौकत अली दो भाई थे। अच्छा जो अंग्रेज़ थे उन्होंने ऑटोमन साम्राज्य पे कब्जा किया होता और वहाँ पर जो खलीफा थे, जो इस्लाम के जो है वो आ, वो माने जाते हैं, गुरु माने जाते हैं, उनका अपमान किया था बहुत, उनकी बुरी बुरी तरह से बेइज्जती करी थी। दुनिया भर के मुस्लिम जो है उसके खिलाफ थे। फिर उन्होंने जो है खिलाफत आंदोलन शुरू कर रखा था अंग्रेज़ों के खिलाफ पूरे देश भर में, देश भर दुनिया भर में, क्योंकि रोष रोष था कि अंग्रेज़ों ने हमारे खलीफा की बेइज्जती करी है तो गलत बात है, नहीं होना चाहिए, हमारे इस्लाम के वो प्रमुख गुरु हैं। तो उन्होंने फिर उसके बाद पूरी दुनिया भर में खिलाफत आंदोलन। अच्छा, भारत में दो भाई थे, दौलत अली और शौकत अली। गांधी जी ने इसका फायदा उठाया। गांधी जी ने बोले देखो हमारा दुश्मन एक है, हमको साथ होकर लड़ना पड़ेगा, नहीं तो आगे नहीं बढ़ पाएँगे। तो उन दोनों भाइयों ने खिलाफत समिति का गठन किया और उसका अध्यक्ष जो है महात्मा गांधी को ही बना दिया। खिलाफत समिति बनाई और उसका अध्यक्ष महात्मा गांधी को बना दिया। उसके कारण से क्या हुआ, जो मुस्लिम थे उनका साथ लेने के लिए गांधी जी ने ऐसा किया था, उनसे रिक्वेस्ट करी होगी, जो भी हुआ तो वो खिलाफत आंदोलन था। दुनिया भर में मुस्लिम जो है वो अंग्रेज़ों के खिलाफ थे, काया के कारण से, क्योंकि उन्होंने ऑटोमन साम्राज्य पे कब्जा किया था और खलीफाओं की बेइज्जती की थी, इसलिए दुनिया भर के मुस्लिमों में रोष था। और उसी उसी रोष के चलते दौलत अली और शौकत अली भाइयों ने क्या किया, खिलाफत समिति का गठन किया, जिसका चेयरपर्सन गांधी जी को बनाया। और गांधी इस तरह से क्या हुआ, गांधी जी को सपोर्ट मिला असहयोग आंदोलन में मुस्लिमों का। यही था खिलाफत आंदोलन, है ना। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। अब जो है बहिष्कार एक शब्द लिखा हुआ दो अंक में ऑब्जेक्टिव आ सकता है। उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में, तो इसमें जितने भी अधिवेशन आए ना वो जरूरी है। वो नागपुर अधिवेशन कब हुआ, उन्नीस सौ बीस में हुआ था। लाहौर अधिवेशन भी आएगा जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई, है ना। विदेशी कपड़ों का बहिष्कार जुलाई 1922। आंदोलन के भीतर अलग अलग धारा। शहरों में कैसे आंदोलन हुआ इस पे आता है क्वेश्चन, वही क्वेश्चन है असहयोग आंदोलन में किस अलग अलग वर्गों ने किस प्रकार से भाग लिया। तो शहरों में आंदोलन में वकील आएँगे, टीचर्स आएँगे, स्टूडेंट्स आएँगे, उन्होंने जो है वो लेडीज आएँगी जिन्होंने पिकेटिंग की। पिकेटिंग किसको बोलते हैं? विरोध प्रदर्शन का ऐसा स्रोत जिसमें लोग किसी दुकान, फैक्ट्री, दफ्तर के भीतर के जाने का रास्ता रोक लेते हैं। जो अंदर रह गया वो अंदर ही, बाहर रह गया बाहर, अंदर नहीं जाओगे आप, दुकान बंद है ना, दुकान के गेट पर खड़े हो गए, नहीं जाने दे, उसको पिकेटिंग बोलते हैं। ध्यान रखना, पिकेटिंग एक अच्छा शब्द है, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। क्यों? क्योंकि पिकेटिंग से ऐसा लगता है कि जैसे शराब की दुकानों को पिकेटिंग की महिलाओं ने, तो ऐसा लगता है भाई शराब की दुकानें उठा उठा के ले गई और मस्त पैग लगाया घर पे ले जाके, तो वैसा नहीं है, उसका मतलब वो नहीं है पिकेटिंग। <clears throat> Sorry.
पिकेटिंग का मतलब क्या है? पिकेटिंग मतलब शराब पीने जाने वाले को रोक दिया गेट पर ही, नहीं आप नहीं जाओगे। शराब से क्या हो रहा है? अंग्रेज़ों को फ़ायदा हो रहा है, टैक्स जा रहा है, अपना पैसा जा रहा है अंग्रेज़ों के पास। पिकेटिंग की गई, उसको पिकेटिंग बोलते हैं। उसके बाद जो है ये शहरों में आंदोलन हो गया, उसके बाद ग्रामीण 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 क्षेत्रों में इलाकों में आंदोलन। यहाँ पर जो है वो गिरमिटिया मजदूर के बारे में आता है। गिरमिटिया मजदूर मतलब जो ऐसे मजदूर जो कि वह भारत से गए हुए दूसरे देशों में, उनको गिरमिटिया मजदूर बोलते हैं। औपनिवेशिक शासन के दौरान मतलब अंग्रेज़ों के शासन के दौरान बहुत सारे लोगों ने काम करने के लिए फिजी, गयाना, वेस्ट इंडीज आदि स्थानों पर ले गए। तो दूसरे देशों में जॉब के लिए गए और उन्हें ही जो हम गिरमिटिया मजदूर बोलते हैं। अच्छा, यहाँ पर ज़िक्र आता है, जो गाँव में ज़िक्र आता है, यहाँ पर यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, जो पंडित नेहरू थे, उनकी ज़िक्र आता है, उनकी मेहनत वो करती है। इन्होंने राजनीति करी, लोगों को, ग्रामीण इलाके के लोगों को जो है अपने साथ जोड़ा और यहाँ पर उनका बहुत बड़ा बेस बन गया था। बेस बन गया था मतलब उन्होंने मालूम, अब किस्मत बोले या फिर चालबाजी बोले, कुछ भी बोल सकते हो आप। उन्होंने जो है यूपी पर फोकस किया, यूपी के ग्रामीण क्षेत्रों पर फोकस किया। आबादी बहुत ज़्यादा थी पूरे देश भर में, आबादी जो सबसे ज़्यादा थी वो ये इसी एरिया में थी, यूपी बिहार। उन्होंने वहाँ पर ग्रामीण इलाकों पर फोकस किया। अब कम कम पढ़े लिखे लोग थे यहाँ पर, और गांधी जी को जो है वो आइकन बनाया गया, उनको मसीहा दिखाया गया कि भाई ये बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा, अंग्रेज़ों से आज़ाद होना ज़रूरी है। तो उन्होंने जो है वो ग्रामीण लोगों को अपने फेवर में किया। यही जो जनसमूह था, जो समर्थन था, पंडित जवाहरलाल नेहरू को मदद किया बाद में प्रधानमंत्री बनने में, है ना। तो ग्रामीण इलाकों में जवाहरलाल नेहरू का बहुत ज़्यादा योगदान रहा असहयोग आंदोलन में लोगों को इकट्ठा करने के लिए। लेकिन थे तो वो ग्रामीण ही, ज़्यादातर अनपढ़ जिसमें से, तो उन्होंने जो है बहुत सारे स्थानों पर लूटपाट होने लगी, बाजारों में अनाज गोदानों पर कब्जा कर लिया। उन्होंने जो है वो ऐसा कर लिया कि भाई साहब अब तो हम अंग्रेज़ों को मार के भगा ही देंगे। तो वो थोड़े से क्योंकि पढ़े लिखे नहीं थे, ऊपर से इनको केवल वो जताना था, उनका साथ चाहिए था, तो इन्होंने कुछ बोला भी होगा भड़काने के लिए, समझाने के लिए गलती रह गई होगी, तो वो गुस्से में आ गए वो लोग और उन्होंने जो है लूटामारी कर दी शुरू अंग्रेज़ों को, भाई अब तो हम हरा ही देंगे, मतलब वाली बात हो गई, है ना। आदिवासी किसानों ने महात्मा गांधी के संदेश और स्वराज के विचार का कुछ और ही मतलब निकाल लिया। उदाहरण के लिए आंध्र प्रदेश के गुडेम पहाड़ियों में 1920 के दशक के शुरुआत में उग्र गोरिल्ला आंदोलन फैल गया। इस कांग्रेस इस तरह के संघर्ष को कभी भी नहीं स्वीकार कर। गांधी जी ने जो आंदोलन छेड़ा था वो मैंने बताया ना, पढ़ाई के अभाव में उनकी बात समझ ही नहीं पाए वो। टीवी थोड़ी ना थी, व्हाट्सएप थोड़ी ना था, रील बना के गांधी जी जो है बोलेंगे भाई साहब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं, ऐसा बोल रहा हूँ, है ना। उस टाइम उन्होंने गलत समझ लिया कि अंग्रेज़ों को हराना है मतलब अपन को युद्ध लड़ना है, और कांग्रेस युद्ध नहीं लड़ना चाहती थी। कांग्रेस गांधी जी के नेतृत्व में शांति से काम करना चाहती थी कि हम जो है वो किसी को मारा पीटी के खिलाफ नहीं, हिंसा के खिलाफ है, हम अहिंसा से जो है वो आपको मनाएँगे। कई हद तक सफल भी रहे, ऐसा नहीं है, अंग्रेज़ों ने मानी इस बात को।
आदिवासी किसानों ने, हाँ, बुरा मत मानना, लेकिन मैं भगत सिंह के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन भगत सिंह जैसे पता नहीं कितने सारे लोगों को फांसी पे चढ़ा दिया हाँ अंग्रेजों ने, और उनका इतिहास में जिक्र नहीं है। भगत सिंह का है, क्योंकि कई सारे रीजन रहे होंगे भगत सिंह के कारण। भगत सिंह के साथ उनका एक अच्छा ग्रुप था, चंद्रशेखर आज़ाद जैसे लोग शामिल थे, राजगुरु थे, उनकी स्टोरी में दम था, तीन दोस्तों की कहानी है जो खुशी खुशी, तो उनका तो इतिहास में नाम आ गया। लेकिन भगत सिंह जैसे पता नहीं कितने हजारों युवक थे जिनको अंग्रेजों ने फांसी पर चढ़ा दिया और कुछ ढका फर्क नहीं पड़ा उनके ऊपर, अंग्रेजों के ऊपर, क्योंकि क्रूर थे। तो एक वेपन मुझे वहां पर भी लगता है, मैं मानता हूँ उनका योगदान एक इस एज में अ, फांसी पे चढ़ जाना सबसे बड़ा सेक्रीफाइस है, मैं मानता हूँ उस चीज को। मैं भगत सिंह को बुरा कभी नहीं बोल सकता, बिल्कुल नहीं बोल सकता। बहुत अ, उन सभी लोगों को, केवल भगत सिंह को नहीं, उन सभी लोगों को जिनको जो है अंग्रेजों ने फांसी पे चढ़ा दिया, लेकिन उसका भारत की स्वतंत्रता पर ज्यादा कोई असर नहीं पड़ रहा था। इस बात को भी मानना पड़ेगा हमको। हजारों बच्चों को, भगत सिंह से छोटों को भी फांसी पे चढ़ा दिया जिनका इतिहास में जिक्र ही नहीं है। कई लोगों को तो गोली मार दी गई अंग्रेजों ने, क्योंकि वो सब्जी भाजी की तरह समझते थे भारतीयों को, गोली मार दी गई। कई महिलाओं के साथ दुराचार किया, रेप किया, उनका इतिहास में कोई जिक्र नहीं। तो भगत सिंह जैसे अम, बहुत सारे लोगों को मारा गया, लेकिन उनसे शासन या फिर उनकी जो वो थी ना भारत पे स्वतंत्रता, मतलब भारत को स्वतंत्र करने की इच्छा, उस पर कोई असर नहीं पड़ा, कोई भी असर नहीं पड़ा। थोड़ा बहुत। और वो मालूम कैसा लेते थे, वो उनको गुंडे के तौर पे लेते थे, बहुत ज्यादा गुंडागर्दी सूझ रही है तेरे को, ऐसा वाला बात। अंग्रेज तेरे को बहुत ज्यादा, वो बहुत ज्यादा होशियार समझ रहा है अपने आप को, तो गुंडागर्दी करेगा, हमको मारेगा तो, ऐसी वाली बात थी। तो उसका ज्यादा कोई असर नहीं हुआ अनफॉर्चुनेटली, है ना। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, कदापि नहीं बोल ना बोल रहा हूँ ना बोल सकता हूँ कि भगत सिंह का, भगत सिंह की सोच, उनके विचार पढ़ोगे तो एक ऐसा बंदा कि मतलब जिसने खुद अपने माँ बाप पे गुस्सा किया हो, अपनी माँ से बात नहीं करी, बाप से बात नहीं करी हो फांसी के समय, तो तुमने अंग्रेजों से माफी कैसे मांग ली, मेरे लिए कैसे तुमने दुआ मांग ली कि उसको छो, मेरे लिए मेरे को छोड़ दो, मेरे को मरना है, मेरे को ऐसी जज्बे वाले युवा को कौन बोल सकता है कि उसका योगदान नहीं था यार। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं जो है वो अंग्रेजों पर उसका कुछ असर नहीं पड़ा कि उनको जो है वो छोड़ना चाहिए या फिर नहीं, कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ा, थोड़ा बहुत पड़ा, लेकिन ज़्यादा कोई भारत की स्वतंत्रता, इसलिए जो है वो गांधी जी को ज़्यादा वैल्यू दी गई इतिहास में। आप बोलोगे आप गांधी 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 कर रहे हो, कुछ बच्चे होते हैं जो अड़ जाते हैं, बहुत सारे पुराने बच्चे ऐसे थे जो नहीं, आप कैसे बोल सकते हो गांधी जी, गांधी जी ने ज़्यादा किया, भगत सिंह चंद्रशेखर आज़ाद ने कम किया। मैं अपनी बात ही रख सकता हूँ, आप अपनी बात रख सकते हो, और आप अपनी जगह बिल्कुल सही हो। अगर आप बोलते हो कि नहीं गांधी को ज़्यादा ओवर वैल्यू किया गया है, गांधी जी को बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई किया गया है हिस्ट्री में, बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बताया गया है गांधी नेहरू को, तो आप अपनी जगह बिल्कुल सही हो।
हाँ, वो वाल्टेयर की एक बात है। वाल्टेयर एक बहुत फेमस वो थे साइकोलॉजिस्ट बोल सकते हैं या फिर जो थॉट वाले होते हैं, दार्शनिक बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में पता नहीं क्या बोलते हैं, तो ये हिंदी इंग्लिश की। तो जो वॉल्टेयर थे वो बोलते थे, उनका पत्रिका पे हर हर पेपर पे हर उस पे क्वाट छपता है, हो सकता है मैं आपके विचारों से सहमत ना हो पाऊँ, लेकिन आपके विचार प्रकट करने की आपकी स्वतंत्रता की मैं रक्षा करूँगा। तो पत्रिका में, पत्रिका पेपर आता है ना, उसमें संपादकीय वाले में ऊपर हमेशा ये क्वाट लिखा हुआ आता है वाल्टेयर का, बहुत फेमस क्वाट है। हो सकता है आपके तो यहाँ पर भी वही बात हो जाती है बच्चों के साथ, अगर बच्चे मानते हैं कि नहीं हम तो चंद्रशेखर आज़ाद ज़्यादा वैल्यू थी, गांधी जी को ज़्यादा बताया गया, तो उस केस में भी यही बोलता हूँ, हो सकता हूँ मैं आपके विचारों से सहमत ना हो सकूँ, लेकिन आपके विचार प्रकट करने की आपकी स्वतंत्रता की मैं रक्षा करूँगा, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता की रक्षा करूँगा। तो बहुत फेमस क्वाट है और आपको पता होना चाहिए, बहुत खूबसूरत क्वाट है, बहुत डीप सेंस में उसमें बात करी है वॉल्टेयर ने। हो सकता है मैं आपके विचारों से सहमत ना हो सकूँ, पर आपके विचार प्रकट करने की आपकी स्वतंत्रता की मैं रक्षा करूँगा। पत्रिका पेपर अगर आपके यहाँ आता है तो संपादकीय पेज पर जाइएगा, जहाँ पर बहुत सारी बोरिंग चीज़ें लिखी रहती है ना, बहुत बड़ा पोस्ट लिखा ही लिखा रहता है, एडवर्टाइज नहीं रहती जिसमें, उस पेज पर ऊपर जो है वो हमेशा ये वाली लाइन लिखी आती है वॉल्टेयर की, है ना। तो आधी क्लास यहीं ख़त्म कर रहा हूँ, वीडियो लंबा हो जाएगा ये वाला। पाँच मिनट का ब्रेक, वॉल्टेयर के बारे में ये वाली बात जो बोली है उसको दिमाग में रिपीट कर लो, हो सकता है ज़िंदगी में काम आ जाए, है ना। और अभी तक जो है अगर हम्म, लगा हो कि क्लास में कुछ हाँ आज अच्छा लग रहा है, पढ़ रहे हो, मुझे भी अच्छा लग रहा है थोड़ा सा, तो एक बार फिर से जुड़ जाओ पाँच मिनट बाद।